नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि वालों, आपका प्रेम विवाह होने में कौन से ग्रह जिम्मेदार होते हैं? आपका प्रेम विवाह होगा या नहीं? अगर आप करना चाहते हैं तो क्या करें? आपका वैवाहिक जीवन कैसा होता है? किनसे विवाह करना उत्तम रहेगा? अगर वैवाहिक जीवन में कष्ट है तो क्या करें? आपका ससुराल कैसा होता है? आपके सास कैसी होती है? बहुत सारी बातें आज हम आपके साथ करने वाले हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो मिथुन राशि की हम बात कर रहे हैं। अगर हम प्रेम के मामलों में बात करें तो देखिए बहुत ही गहराई लिए हुए होते हैं, कोमलता और प्रशंसा करने वाले होते हैं। इनका व्यक्तित्व दूसरों को आकर्षित करता है। इन्हें बात करना बहुत अच्छा लगता है और दूसरों को निरुत्तर कर देते हैं जब ये बातें करते हैं। दुनिया को जानने की इच्छा हमेशा रहती है। कभी-कभी इनके स्वभाव में बचपना दिखता है, पर सुरक्षा की भावना के लिए पीछे मुड़कर भी देखते हैं। बहुमुखी प्रतिभा के धनी होते हैं, रहस्यमय चीज़ों को जानने वाले होते हैं और प्रेम के मामलों में ये मनोरंजक, प्रेरणादायक और स्पष्टवादी होते हैं। इनका व्यक्तित्व अद्भुत होता है जो इन्हें महान साथी बनाता है। अपने प्यार के साथ ये घंटों बातें कर सकते हैं और बोर भी नहीं होते। वैसे ये अक्सर ऐसा चाहते हैं कि हर काम शीघ्रता से हो और इस चक्कर में लापरवाही भी करते हैं। कभी-कभी अव्यवहारिक हो जाते हैं, कभी अधीर हो जाते हैं, कभी लगेगा जैसे असंगत व्यवहार इन पर हावी हो रहा है, तब ये प्यार से दूर जाने का प्रयास करते हैं। तब इनके संबंधों में दोहरापन भी नजर आने लगता है। लेकिन जिस खुशी और मनोरंजन के साथ प्यार के पास जाते हैं, अगले ही पल ये रूठ भी जाते हैं। तो इन चीज़ों को आपको खुद बदलना होगा। अब हम बात करें अगर आप एक प्रेमी के रूप में कैसे होते हैं, बहुत ही उत्साही होते हैं, बहुत मज़ेदार होते हैं, बुद्धिमान होते हैं। बातें करना आपके लिए बहुत ही एक खूबसूरत एहसास होता है, हाजिर जवाबी होते हैं और आपके सामने कोई टिक भी नहीं सकता, चुलबुले होते हैं, बहुमुखी प्रतिभा के धनी होते हैं। और साथ ही अगर हम बात करें दोस्त के रूप में तो अपने सर्कल में हर किसी को खुश रखने वाले होते हैं और हर किसी के अच्छे दोस्त भी बनना चाहते हैं, हर किसी का दिल जीतना चाहते भी हैं। इनका दिल प्यार से लबरेज रहता है और दोस्तों में दूसरों की प्रशंसा भी हमेशा करते रहते हैं। अच्छे संबंध बनाने वाले कई मित्र इनके आसपास हमेशा ही होते हैं। तो ये तो था आप मिथुन वालों के लिए आप कैसे होते हैं प्रेम के मामलों में। लेकिन अब जानते हैं अगर आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो क्या करें? अगर आप प्रेम विवाह को सफल बनाना चाहते हैं तो क्या करें? कौन से ग्रह जिम्मेदार होते हैं प्रेम विवाह के लिए? मिथुन वालों, प्रेम विवाह का संबंध आपके जीवन में शुक्र से बनता है। अगर आपका शुक्र बेहतर हो जाए तो आप प्रेम विवाह करते हैं और आपका प्रेम विवाह सफल भी रहता है। लेकिन अगर आपका मंगल गड़बड़ हो जाए तो प्रेम विवाह टूट जाता है या फिर आपका प्रेम संबंध टूट जाता है, विवाह हो ही नहीं पाता। तो यहाँ पर शुक्र की वजह से रिश्ते जुड़ते हैं और मंगल की वजह से रिश्ते टूट जाते हैं। अब आप चाहते हैं कि प्रेम विवाह हो और सफल भी हो जाए, तब क्या करेंगे? तब आप चांदी का प्रयोग कीजिए, सफ़ेद रंग का प्रयोग कीजिए, प्रेम विवाह आपका सफल हो जाएगा और लाल रंग के प्रयोग से बचिए। इसके साथ ही चूंकि यहाँ पर मंगल अवरोध डालते हैं, इसलिए आपको मंगलवार के दिन गुड़ का दान करना चाहिए या फिर गाय को गुड़ खिलाएं तो आपके लिए उत्तम रहेगा। प्रेम विवाह के मामलों में आपको सफलता मिलेगी। अब जानते हैं आपका वैवाहिक जीवन कैसा होता है, आपका ससुराल पक्ष कैसा होता है, आपकी सास कैसी होती है और आपके शत्रु मित्र राशि कौन है। अगर जीवन में परेशानी है तो क्या करें? मिथुन वालों, अगर हम मिथुन राशि की महिलाओं की बात करें तो इनके जो ससुराल पक्ष से समस्या इनको अक्सर विवाह के बाद होता रहता है। मिथुन राशि की महिलाओं का जो पति होते हैं, पति के भाई और उनकी पत्नी, यानी आपके देवर हैं, देवरानी है, जेठ है, जेठानी है, उनसे तालमेल बिठाने में समस्या होती है मिथुन राशि की महिलाओं को। अगर आपको लगे कि आपके वैवाहिक जीवन में ऐसा ही कुछ हो रहा है, तब रोज सवेरे भगवान सूर्य को जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें तो आपके वैवाहिक जीवन की समस्या समाप्त हो जाएगी, रिश्तों में मधुरता आएगी, बेहतर होंगे। तो अब जानते हैं, अगर आप मिथुन राशि की बहू हैं तो आपकी सास कैसी होंगी। तो मिथुन राशि की जो बहुएं होती हैं, अमूमन ऐसा देखा गया है आपकी सास अच्छी होती हैं, आपका उनके साथ तालमेल बेहतर होता है और बाकी चीज़ें भी अच्छी होती हैं। वैसे आप खुशकिस्मत होते हैं सास के मामले में। तो मिथुन राशि की महिलाएं की सास जो होती है महिलाओं की, वो बहुत अच्छी होती हैं, तो आपके लिए यहाँ पर तालमेल का अभाव नहीं होता। अब जानते हैं जो मिथुन राशि वाले हैं, पुरुष और महिला दोनों के लिए, जो लड़की हैं मिथुन राशि के और जो लड़के हैं दोनों के लिए, कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा होता है। अगर वैवाहिक जीवन में समस्या है, परेशानी है तो क्या करें। तो मिथुन राशि वालों, विवाह के बाद शुरुआत में तीन चार साल तक बहुत दिक्कतें आती हैं, लगता है कि जैसे शादी टूट ही जाएगा, पर थोड़ा सा धैर्य रखें तो थोड़े समय के बाद सब कुछ ठीक हो जाता है।
तो आपको विवाह के कुछ दिनों बाद तक धैर्य के साथ रिश्तों को निभाना होगा, तभी सब कुछ अच्छा होगा। लेकिन किन से विवाह करें कि रिश्ता आपका बेहतर रहे, रिश्ते टूटे नहीं और आपके जीवन में खुशियाँ ज़्यादा हो। तो ऐसे में आपके जो मित्र राशि हैं, कन्या राशि वाले, धनु राशि वाले, मीन राशि वाले, अगर आप इनसे विवाह करते हैं तो आपका वैवाहिक जीवन उत्तम होता है, आपकी सोच मिलती है और यही सोच आपके रिश्तों को बेहतर बनाती है। लेकिन अगर आप बाकी की राशियों से विवाह कर लिए हैं, आपके वैवाहिक जीवन में समस्या है, तो आप क्या करें किस तमाम परेशानियों से आप बाहर निकलें। देखिए, सबसे पहली बात तो जो आपकी शत्रु राशि है वो है सिंह राशि, मेष राशि और वृश्चिक राशि। तो सिंह, वृश्चिक और मेष राशि, इनसे विवाह मत कीजिए। अगर हो गया है तो क्या करें, क्योंकि इनसे विवाह करने से संभव है कि शादी चल ही ना पाए, तलाक हो जाए, टूट जाए, सेपरेशन की समस्या हो जाए। एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा, अपने तर्जनी उंगली यानी अंगूठे के पास वाली जो उंगली है जिसको हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं, इसमें गुरुवार के दिन, थर्सडे के दिन सोना धारण करें। आप सोने का छल्ला पहन सकते हैं, आप चाहें तो पीतल भी पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और गुरुवार का व्रत रखें, बृहस्पतिवार का व्रत रखें, तो आपका वैवाहिक जीवन की जो समस्या है वो समाप्त होगी, आपके रिश्ते चल पड़ेंगे और जीवन में जो भी परेशानी थी वो समाप्त हो जाएगी। वैसे तो आप जो मिथुन वाले हैं, इनके जीवन में क्रोध और वाणी के कारण ज़्यादा समस्या आती है, इसलिए अपनी क्रोध पर और वाणी पर कंट्रोल रखना होगा, इसका आपको बहुत ख्याल रखना होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे, आपके लाइफ से मैच करे, तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। आपके कमेंट्स का भी हमें इंतजार रहेगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।